नमस्कार दोस्तों, इमेजिन करो आप अपने परिवार से, अपने दोस्तों से मिलते हो, लेकिन असलियत में नहीं, बल्कि एक नकली थ्री दुनिया में जो आर्टिफिशियली बनाई गई है। आप इस दुनिया के अंदर घुसते हो अपने कमरे में बैठे बैठे एक स्पेशल हेडसेट या चश्मे लगाकर। सिमिलरली आप काम करते हो, पढ़ाई करते हो, शॉपिंग करते हो, ऑलमोस्ट वो सारी चीजें करते हो जो आप असली दुनिया में करते हो, लेकिन आप असली दुनिया में नहीं करते, बल्कि इस नकली आर्टिफिशियली बनाई दुनिया में करते हो अपने कमरे में बैठे बैठे ये स्पेशल हेडसेट या ग्लासेस लगाकर। सुनकर कैसा लगता है? थोड़ा डिप्रेसिंग सा लगता है ना ये। अब दोस्तों ऐसा ही कुछ बताया जा रहा है, आने वाले टाइम में होगा Metaverse, जिसे कहा जाता है कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी होगी जो आने वाले टाइम में इंटरनेट को रिप्लेस कर देगी और इंसानियत का फ्यूचर बनेगी।
क्या Metaverse बदल देगा इंटरनेट की दुनिया?
I think we have to brace for this race to the metaverse. I think we'll see more and more M&A uh, coming in the gaming space.
The next platform and medium will be even more immersive, an embodied internet where you're in the experience, not just looking at it. And we call this the metaverse. Because the future is going to be beyond anything we can imagine.
Metaverse शब्द दो शब्दों से बनता है, Meta और वर्स। Meta जो शब्द है ये ग्रीक से आया है, ये एक प्रीफिक्स है जिसका बेसिकली मतलब है बियॉन्ड, परे, और वर्स जो है वो यूनिवर्स से ही लिया गया है। तो हमारा एक यूनिवर्स होता है और ये एक Metaverse होगा जो अपने यूनिवर्स के परे होगा। बेसिकली शब्द का हम इस्तेमाल करते हैं एक आर्टिफिशियल दुनिया के लिए। वैसे इसी से ही रिलेटेड आपको एक और शब्द सुना सुना सा लग रहा होगा, मल्टीवर्स, जो स्पाइडरमैन की लेटेस्ट फिल्म में भी बताया गया था। मल्टीवर्स एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि असल में बहुत सारे यूनिवर्सेस एग्जिस्ट करते हैं। ये एक ऐसी चीज है जिसे साइंटिफिकली भी डिस्कस किया जाता है। कुछ लोगों का मानना है कि हमारे ब्रह्मांड में सिर्फ एक यूनिवर्स नहीं है बल्कि बहुत सारे यूनिवर्सेस हैं, इसलिए मल्टीवर्स। लेकिन एनीवेज Metaverse का यहां पर मतलब है एक आर्टिफिशियली बनाई गई दुनिया। अब कहने को तो इंटरनेट भी अपनी ही एक दुनिया है, लेकिन इंटरनेट पर जब आप जाते हो तो आप हमेशा टू डायमेंशंस में ही जाते हो। मोस्टली अपने फोन का इस्तेमाल करते हो या कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हो, ये टू डायमेंशनल स्क्रीन्स हैं। लेकिन जब Metaverse की बात करी जाती है, Metaverse एक ऐसी दुनिया है जिसके अंदर आप पूरा अंदर घुस जा सकते हो थ्री डायमेंशंस में। जैसे कि अगर आप कोई फिल्म देखते हो, आप फिल्म बैठे बैठे ऐसे नहीं देख रहे हो कि दूर से फिल्म देख रहे हो, बल्कि आप फिल्म के अंदर घुस जाते हो। मान लो डांडी मार्च होते हुए देख रहे हो, आप सिर्फ उसको फोटो में नहीं देख रहे हो, सिर्फ डांडी मार्च का वीडियो नहीं देख रहे हो, बल्कि आप पास वाली बोट में बैठकर एक्चुअली में डांडी मार्च होते हुए देख रहे हो। या फिर क्रिकेट का कोई मैच आप देखते हो टेलीविजन पर, टू डायमेंशंस में है, लेकिन टेक्निकली अगर हम virtual reality का इस्तेमाल करें तो आप 360 डिग्री चारों तरफ आप अपने आसपास क्रिकेट मैच होते हुए देख सकते हो। और ऐसी फीलिंग बनाने की कोशिश करी जा सकती है कि मान लो आप असली में ही मैच देख रहे हो। इस Metaverse शब्द का एक्चुअली में पहली बार इस्तेमाल किया गया था साल 1992 में।
एक साइंस फिक्शन किताब स्नो क्रैश में, जो कि नील स्टीफनसन ने लिखी थी। इस नॉवल में ये बात करते हैं एक डिस्टोपियन दुनिया की, एक ऐसी दुनिया जहां पर असली जिंदगी पूरी तबाह हो चुकी है, बाहर की दुनिया जीने लायक नहीं बची इंसानों के लिए, तो हर कोई अपने कमरों में, अपनी बिल्डिंगों के अंदर घुसकर रहता है, एक virtual reality में जिंदगी बिताता है। तो उसी virtual reality के लिए, आर्टिफिशियल दुनिया के लिए इन्होंने Metaverse शब्द का इस्तेमाल किया था। इसके बाद एक गेम भी आया था साल 2003 में, सेकंड लाइफ करके, जहां पर आप कंप्यूटर में इस गेम को खेल सकते थे और कंप्यूटर के अंदर अपनी एक दूसरी जिंदगी बना सकते थे। लोगों से मिलना, वर्चुअली आइटम्स को खरीदना, जो एक्चुअली में गेम के अंदर प्रॉपर्टी को खरीदना, वहां पर गुड्स एंड सर्विसेज को एक्सचेंज करना और अपने रियलिस्टिक दिखने वाले अवतार्स बनाना। वैसे इंटरेस्टिंग फैक्ट यहां पर ये जो अवतार शब्द है इसे भी पहली बार पॉपुलराइज किया था यही स्नो क्रैश की 1992 वाली नॉवल ने। एक्चुअली में तो ये शब्द हिंदी या संस्कृत से आता है अवतार। जब हम कहते हैं कि कोई कहानी में ये इंसान किसी भगवान का अवतार है, सिमिलरली यहां पर अवतार शब्द का इस्तेमाल किया गया। ये जो virtual reality के अंदर कैरेक्टर्स हैं आप अपने बना सकते हो, वो आपके अवतार्स बन सकते हैं। जैसे मार्क जकरबर्ग का ये जो कार्टून है ये खुद बना रहे हैं थ्री डी में, ये three D character Mark Zuckerberg का अवतार है। ऑब्वियसली बाकी दुनिया में शब्द और भी ज्यादा पॉपुलर हो गया था जब 2009 में ये अवतार फिल्म आई थी। अब रिसेंटली बात करें तो कई कंपनीज हैं जिन्होंने अपने वर्चुअल वर्ल्ड्स, मेटावर्सेस बनाने की कोशिश करी है, लेकिन फिर से इस शब्द को पॉपुलर किया गया Facebook के द्वारा, जब Facebook ने डिसाइड किया कि वो अपनी कंपनी का नाम ही बदलकर Meta कर देंगे। कहा कि हम Metaverse को अडॉप्ट करना चाहते हैं, हम एक सोशल मीडिया कंपनी से Metaverse कंपनी बनना चाहते हैं। और मार्क जकरबर्ग ने अपने शब्दों में कुछ इस तरीके से डिफाइन किया Metaverse को।
And you're gonna be able to do almost anything you can imagine. Get together with friends and family, work, learn, play, shop, create, as well as entirely new categories that don't really fit how we think about computers or phones today.
अब मार्क का बस चलता तो ये कहता है कि खाना खाना और टॉयलेट जाना भी Metaverse में ही कर लो, क्योंकि जितना ज्यादा आप Metaverse में रहोगे उतना ज्यादा ये डेटा आपके ऊपर कलेक्ट कर पाएंगे और उतने ही ज्यादा फिर पैसे कमा पाएंगे। वैसे इसकी बात वीडियो में आगे करते हैं, इसके क्या नुकसान हो सकते हैं, क्या यहां पर खतरा है। पहले ये देखते हैं कि Metaverse एक्चुअली बनता किससे है। यहां पर कई अलग-अलग टेक्नोलॉजीज हैं जो Metaverse को एक्चुअली में बनाने लग रही हैं। पहली है virtual reality. ये टेक्नोलॉजी आज के दिन ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, लेकिन इसे इस्तेमाल करने के लिए आपको ये बड़े भारी भरकम से हेडसेट्स पहनने पड़ते हैं, जिनको अगर आपने आधे घंटे से ज्यादा लगाकर रखा तो सिर में दर्द होने लग जाता है, मोशन सिकनेस हो जाती है, कई लोग ऐसा कहते हैं। ऊपर से जो आपको आज के दिन इन virtual reality हेडसेट्स में दिखता है, जिस लेवल तक टेक्नोलॉजी आज के दिन पहुंच पाई है वो काफी खराब है। जो एनिमेशन की quality in virtual reality games में आप देखते हो या फिर जो वीडियो आप इनके अंदर देख रहे होते हो, हालांकि ये तो एक ऐसी चीज है जो टाइम के साथ साथ डेफिनेटली इंप्रूव होएगी, लेकिन उम्मीद ये भी लगाई जा रही है कि ये जो बड़े-बड़े भारी भरकम हेडसेट्स हैं, आने वाले टाइम में टेक्नोलॉजी इतनी इंप्रूव हो जाएगी कि ये और पतले होते जाएं, छोटे होते जाएं और इवेंचुअली एक आम चश्मे के साइज के बन जाएं। इन्हें पहनना उतारना उतना ही आसान हो जाए जितना एक चश्मे को पहनना और उतारना होता है। क्या एक्चुअली में ऐसा हो भी पाएगा, ये तो टाइम ही बताएगा। दूसरी टेक्नोलॉजी यहां पर है एआर की, Augmented reality. इसका मतलब है कि हमारी असली दुनिया के साथ कुछ आर्टिफिशियल एलिमेंट्स मिक्स किए जाएंगे, यहां पर सब कुछ virtual reality नहीं होगी। इसका एक बढ़िया एग्जांपल है पोकेमोन गो स्मार्टफोन गेम। उसमें आप स्मार्टफोन के जरिए अपने पीछे की असली दुनिया देख सकते हो, लेकिन जब स्मार्टफोन के थ्रू देखते हो तो आपको उसमें आर्टिफिशियल पोकेमॉन्स दिखाई देते हैं, जो कि ऐसा लगता है कि आपकी असली दुनिया के साथ मिक्स होकर खड़े हैं। एक और अच्छा एग्जाम्पल इसका है, एक टाइम पर गूगल ग्लास जो आया था, याद है आपको? एक ऐसा प्रोडक्ट जो कब आया कब चला गया किसी को पता ही नहीं चला, लेकिन गूगल ग्लास 2013-14 के टाइम बहुत बड़ी हाइप बना था। ऐसे ग्लासेस जिन्हें पहनकर आप असली दुनिया में कुछ वर्चुअल एलिमेंट्स ऐड कर सकते हो। आप जब सामने सड़क पर देखोगे तो आपको साइड में कोने में उन ग्लासेस के जरिए मैप दिखाई दे सकता है। कैमरे पे आप किसी से बात कर सकते हो सामने देखते देखते, सामने चलते चलते। इसको बहुत क्रिटिसाइज भी किया गया था। इनफैक्ट इस चीज का इतना मजाक बनाया गया था कि इवेंचुअली ये गूगल ग्लास बहुत बड़ा फ्लॉप रहा। इसके अलावा Metaverse में 5G technology की भी बात करी जाती है, क्योंकि अगर हमें इतनी बड़ी वर्चुअल दुनिया बनानी है तो कॉन्स्टेंटली बहुत सारा डेटा अपलोड डाउनलोड करते रहना पड़ेगा, जिसके लिए बहुत ही हाई इंटरनेट स्पीड्स की जरूरत होगी, तो 5G की जरूरत होगी। साथ ही साथ ब्लॉकचेन्स और क्रिप्टो करेंसीज का भी मेंशन होता है जब Metaverse की बात करी जाती है। तो जब Metaverse में कुछ भी खरीदने के लिए पैसे स्पेंड किए जाएंगे, वो असली के पैसे तो हो नहीं सकते क्योंकि सब कुछ डिजिटल है, तो कोई ना कोई डिजिटल करेंसी ही हो सकती है। और यहां पर रोल आता है क्रिप्टो करेंसीज का। और क्योंकि कॉन्स्टेंटली बहुत सारी ट्रांजैक्शंस करी जाएंगी, उन्हें सिक्योर रखना पड़ेगा। यहां पर हैकर्स का भी खतरा रहेगा, डेटा ब्रीचेस होने का भी खतरा रहेगा, तो इन सबको सिक्योर रखने के लिए फिर रोल आता है ब्लॉकचेन्स का। ब्लॉकचेन्स एग्जैक्टली किस तरीके से डेटा को सिक्योर रखती हैं, इसकी बात मैंने ब्लॉकचेन वाले वीडियो में करी थी। डिटेल में जानना चाहते हैं इस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इसके अलावा अगर आपको इस Metaverse में कोई जमीन खरीदनी है या प्रॉपर्टी खरीदनी है या कुछ भी एसेट खरीदना है Metaverse के अंदर, ये कैसे किया जाएगा? कहा जाता है कि ये किया जाएगा एनएफटीज के द्वारा, नॉन फंजिबल टोकन्स। एनएफटी को आप एक तरीके का टोकन समझ लो जो ब्लॉकचेन पर रहता है और किसी भी डिजिटल एसेट की ओनरशिप प्रूफ कर सकता है कि आ, आपके पास ये डिजिटल जमीन आप ओन करते हो Metaverse के अंदर, इसका प्रूफ क्या है? एनएफटी है इसका प्रूफ। आज के दिन कुछ लोग इसका इस्तेमाल करते हैं मीम्स की ओनरशिप भी खरीदने के लिए, बेचने के लिए। एक कॉन्सर्ट की टिकट को वेरीफाई करने के लिए भी एनएफटीज का इस्तेमाल किया जा सकता है अगर कोई वर्चुअली Metaverse के अंदर कॉन्सर्ट करने लग रहा है। वैसे ये एक ऐसी चीज है जो ऑलरेडी कुछ सिंगर्स कर चुके हैं, virtual reality कॉन्सर्ट, जिसमें वो एक डिजिटल स्टेज में जाकर खड़े होते हैं, गाना गाते हैं और आप, आप उनको ये एनिमेटेड फिगर्स की तरह हिलते हुए देखते हो, गाने सुनते हो उनके। वहां पर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। पिछले साल सितंबर के महीने में ये सिंगर आरियाना ने किया था फोर्टनाइट में वर्चुअली परफॉर्म कर। हालांकि ये सारी टेक्नोलॉजीज एक बेसिक लेवल पर ऑलरेडी इंडिविजुअली एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन इन सबको साथ में मिलाकर एक सही मायनों में Metaverse बनाने में अभी काफी समय लगेगा। मार्क जुकरबर्ग एस्टिमेट करते हैं कि कम से कम 5 से 10 साल का समय लगेगा कि Metaverse के जो की फीचर्स हैं वो मेन स्ट्रीम का हिस्सा बन पाए। कई और एक्सपर्ट्स का मानना है कि एक्चुअली में कई दशक लग जाएंगे इससे पहले कि ये Metaverse जैसी चीज इतनी पॉपुलर बन पाए कि मेजॉरिटी लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हो। बहुत से लोग यहां पर मानते हैं कि Metaverse तो इनएविटेबल है, मतलब ये तो होना ही होना है, इंटरनेट के बाद अगली बड़ी चीज ये Metaverse ही होगा। लेकिन एक क्रिटिकल सवाल यहां पर उठता है, क्या ये Metaverse सक्सेसफुल भी हो पाएगा? क्या किसी ने इसकी डिमांड भी करी है? किसी को ये चाहिए भी? और ये एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सवाल है, क्योंकि अगर आप गूगल ग्लास जैसी टेक्नोलॉजी को देखोगे तो उसे काफी ज्यादा पॉपुलर बनाने की कोशिश करी गई थी 2014 के अराउंड। बहुत से सेलिब्रिटीज उसे पहनकर घूम रहे थे, इन्फ्लुएंसर्स को ये दिए गए थे, लोगों ने अपने टेक रिव्यूज बनाए इसे दिखाते हुए कि ये कितने कूल हैं, लेकिन इवेंचुअली ये गूगल ग्लास फ्लॉप हो गए। कई रीजंस इसके पीछे बताए जाते हैं, उनमें से एक रीजन था कि इनकी बैटरी लाइफ सिर्फ तीन घंटे की होती थी, दिखने में ये बड़े अजीब से थे, इनमें privacy का भी इशू था क्योंकि इन पर कैमरा लगा हुआ था, और कई जगहों ने तो ऑलरेडी इन्हें बैन करना शुरू कर दिया क्योंकि लोग इन्हें पहनकर आते और पता नहीं कि कब कौन रिकॉर्ड कर रहा है किसी को। तो कई देशों ने इन्हें बैन करना शुरू कर दिया था कि अगर आप हमारे रेस्टोरेंट बार में आ रहे हो आप इन्हें पहनकर नहीं आ सकते। लेकिन मेरी राय में इन सबसे भी ज्यादा एक इंपॉर्टेंट रीजन था कि ये गूगल ग्लास फेल क्यों हुए, क्योंकि इनमें कोई भी ऐसा फीचर नहीं था जिसकी लोगों को जरूरत हो। मतलब हाँ, दिखाने के लिए काफी कूल लग रहा था ये कि देखो ऐसी टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट करती है, और जिन लोगों के पास ये थे वो बड़े शो ऑफ करके दिखा सकते थे, देखो ये ये ग्लास ये कर सकता है, वो कर सकता है, लेकिन एक्चुअली में रियल लाइफ यूज ना के बराबर था इसका। जो आप गूगल ग्लास में कर सकते थे वो सब आप ऑलरेडी अपने स्मार्टफोन पे भी कर सकते थे, और स्मार्टफोन पे और अच्छे से कर सकते थे उन्हीं चीजों को। मैप्स देखना हुआ या फिर वीडियो कॉल पर बात करना हुआ, अब ये चश्मे पहनकर यहाँ कोने कोने से में कर सकते हो आप करने को, लेकिन क्यों ना फोन निकाला पॉकेट से और उसी से ही करने लग गए। तो बेसिकली कोई यूज केस नहीं बना गूगल ग्लास का। सिमिलरली Metaverse के बारे में भी यही कहा जा सकता है कि एक बार ही ट्राई आउट करने में बड़ा कूल लगता है कि देखो मैं इस थ्री डी वर्चुअल एनवायरनमेंट में बैठकर सबसे बात करने लग रहा हूं, हम यहां पर थ्री डी मीटिंग करने लग रहे हैं, लेकिन रियलिस्टिकली इतना झंझट कौन उठाए कि यहां पर ग्लासेस पहनो, सबको इस थ्री डी इस पर बुलाओ, इससे अच्छा तो फोन निकालो अपना और जैसे नॉर्मली वीडियो कॉल करते हैं वो कर लो, वो करना ज्यादा आसान है। यहां पर इसकी इतनी बड़ी तैयारी कौन करे। सेम चीज अगर दोस्तों से मिलना हुआ, एक्चुअली में तो रियल लाइफ में तो मिल ही सकते हो, लेकिन अगर वर्चुअली भी मिलना चाहो तो वीडियो कॉल कर लो उनसे या मैसेजिंग पे बात कर लो, या इस स्पेशल थ्री डी दुनिया में आकर क्या एक्स्ट्रा मिल रहा है आप। जो टेक्नोलॉजी सबसे ज्यादा पॉपुलर होती है लोगों में वो सबसे ज्यादा आसान भी होती है यूज करनी और एक क्लियर बेनिफिट प्रोवाइड करती है यूजर को। अगर ऐसा नहीं होगा तो बड़ा मुश्किल है कि एक टेक्नोलॉजी मेन स्ट्रीम बन पाएगी। इसका एक और एग्जाम्पल है थ्री डी ग्लासेस। एक टाइम होता था जब थ्री डी बिल्कुल नया ट्रेंड बन गया था कि हर फिल्म जो आ रही है वो थ्री डी पिक्चर आने लग रही है। आज के दिन भी बहुत थ्री डी पिक्चरें आती हैं, लेकिन मैं उस टाइम की बात कर रहा हूं जब थ्री डी टीवीज भी बड़े पॉपुलर हो गए थे कि भाई अब तो अपने घर में भी अब हम अपने एक थ्री डी टीवी लगवाएंगे। सुनकर बड़ा कूल लगता है कि देखो मेरे घर में तो थ्री डी टीवी लगा है, लेकिन रियलिस्टिकली कितना झंझट है कि वहां पर हमेशा ग्लासेस लगाओ टीवी देखने के लिए भी, कोई इतना झंझट नहीं लेना चाहता। चीजों को सिंपल रखना चाहिए। चीजें वही सक्सेसफुल होंगी जो सिंपल होंगी। अगर आपके पास ज्यादा सिंपल ऑप्शन ये है कि आपको टीवी देखना है तो बस टीवी ऑन करो देख लो, तो थ्री डी को भूल जाओगे। ऊपर से थ्री डी ग्लासेस पहन के थोड़ा सा ज्यादा आई स्ट्रेन और जो थोड़ा सा ज्यादा हेडेक होता है वो भी काफी लोगों के लिए अनएक्सेप्टेबल है। यही रीजन है कि एक्चुअली में थ्री डी मूवीज की पॉपुलैरिटी भी गिरती जा रही है सिनेमा में। वापस से अब लोग प्रेफर करने लग गए हैं टू डी मूवीज को देखना, क्योंकि कोई इतना एडिशनल बेनिफिट नहीं है थ्री डी मूवीज देखकर। और जो ग्लासेस के साथ बंधे रहने की फीलिंग आती है, जो आंखों पर स्ट्रेन आता है, वो वर्थ it नहीं है उस एडिशनल एडवांटेज के लिए जो थोड़ा सा ज्यादा थ्री डी दिखता है। दूसरा पॉइंट ऑफ क्रिटिसिज्म शायद यहां पर इससे भी बड़ा है, क्या हम सही में असली जिंदगी से इतना जुदा होकर रहना चाहते हैं कि हम असली में जीना ही भूल जाएं, हम अपनी पूरी जिंदगी इस फेक आर्टिफिशियल दुनिया में ही बिता दें? अगर ये वर्चुअल दुनिया इतनी ज्यादा एडिक्टिव और इतनी ज्यादा इमर्सिव बन जाएगी तो लोग कहीं ना कहीं असली दुनिया की फिक्र करना छोड़ देंगे, जो कि एक बहुत ही डिस्टोपियन चीज है, मतलब बहुत ही डिप्रेसिंग चीज है। और जो स्नो क्रैश, अ, मैंने किताब बताई थी वो एक्चुअली में एक डिस्टोपियन नॉवल थी, वो कोई इंस्पिरेशन लेने वाली चीज नहीं थी कि हमें ऐसा कुछ बनाना चाहिए। वो Metaverse को कहीं ना कहीं एक नेगेटिव लाइट में ही दिखला रही थी। तीसरी प्रॉब्लम यहां पर Facebook और मार्क जकरबर्ग स्पेसिफिक है। यहां जो privacy और डेटा चोरी का खतरा है। Facebook पर वैसे ही आपको हर तरीके से ट्रैक किया जाता है कि एग्जैक्टली कहां पर आप क्लिक कर रहे हो, किस चीज पर आप लाइक कर रहे हो, किसे फॉलो कर रहे हो, उसके बेसिस पर आपको सिमिलर सी चीजें दिखाई जाती हैं, जिसकी वजह से यहां पर एक बबल्स क्रिएट होते हैं कि आप अपनी दुनिया में ही रहते हो, जिन चीजों को आप पसंद करते हो सिर्फ वही चीजें दिखाई जाती हैं, जिसकी वजह से इवेंचुअली होता क्या है, जैसा मैंने Facebook वाले वीडियो में बताया था, असली जिंदगी में हमें दंगे देखने को मिलते हैं। यहां पर पोलराइजेशन होती है लोगों की, लेफ्ट विंग राइट विंग, ये धर्म वो धर्म, ये पॉलिटिकल पार्टी वो पॉलिटिकल पार्टी, लोग लड़ने लग जाते हैं। और लिटरली रियल लाइफ में राइट्स, जो म्यांमार में जेनोसाइड हुआ था, उसका ब्लेम काफी हद तक Facebook पर डाला गया था। अब क्योंकि मार्क जकरबर्ग ही यहां पर Metaverse को बनाने की बात करते हैं तो यही चीज 10 गुना 100 गुना ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि Metaverse में चाहते हैं कि आप काम भी करो, दोस्तों से बात भी करो, आपकी हर मूवमेंट ट्रैक करी जाएगी, एक एक शब्द जो आप कहते हो ये ट्रैक करेंगे ऐड बेचने के लिए आपको, आप जो चीजें पसंद करते हो वही चीजें आपको फिर से दिखाई जाएंगी। यही चीज आप एक और भी बड़े स्केल पर इमेजिन कर सकते हो कितनी खतरनाक होगी। ऊपर से जब एक ऐसी वर्चुअल दुनिया बनाई जा रही है, एक नया यूनिवर्स टाइप का बनाया जा रहा है, यहां पर एक कंपनी के द्वारा बनाया जा रहा है, सोचकर देखो उस एक यूनिवर्स का मालिक यहां पर मार्क जकरबर्ग बन जाएगा। असली दुनिया में कम से कम कोई ऐसा मालिक नहीं होता, यहां पर तो लिटरली Metaverse का भगवान बन जाएगा मार्क जकरबर्ग अगर ये हर चीज पर कंट्रोल रखने लग गया तो। अगर सही मायनों में Metaverse सक्सेसफुल हो गया, मतलब मान लो 60% पॉपुलेशन दुनिया की इसे इस्तेमाल करती है और हर चीज करने लग गई Metaverse के अंदर, तो सोचकर देखो कितनी पावर होगी उसे एक इंसान के पास, उसे एक कंपनी के पास जो इस Metaverse के ज्यादातर हिस्से को ओन करके रखती है। ये अपने आप में ही कितनी अनएथिकल और भयंकर चीज है।
यहां पर आपकी क्या राय है Metaverse के बारे में? आपको क्या लगता है आने वाले टाइम में क्या ये पॉपुलर बनेगा? नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइए। मेरी पर्सनल राय पूछोगे तो मुझे लगता है कि कुछ टेक्नोलॉजीज होंगी इसकी जो आने वाले टाइम में डेफिनेटली पॉपुलर बनेंगी, लेकिन वो अपने अलग-अलग सेक्टर में पॉपुलर रहेंगी। फॉर एग्जाम्पल जो एआर की टेक्नोलॉजी है, ऑगमेंटेड रियलिटी, मुझे लगता है इसका बहुत ही अच्छा यूज केस हो सकता है इंजीनियरिंग में या आर्किटेक्चर में या मेडिसिन की फील्ड में, जहां पर आपको सही मायनों में थ्री डी का इस्तेमाल करना पड़ता है और थ्री डी मॉडल्स का इस्तेमाल किया जाना आपके काम को और एफिशिएंट बनाएगा और बेहतर बनाएगा, स्पेशली अगर आप थ्री डी मॉडल्स के साथ इंटरैक्ट कर पाए तो। तो कई बिजनेस एरियाज में और काम की एरियाज में मुझे लगता है इसका सही मायनों में पोटेंशियल है इन टाइप की टेक्नोलॉजीज का। उम्मीद करता हूं वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।